समाहि ठाणा पन्नत्ता। जे भिक्खु सोच्चा नच्चा निसम्म संजम बहुले संवर बहुले समाहि बहुले गुत्ते गुत्तिन्दिये गुत्तबम्भयारि सया अपमत्ते विहरेचा। कयरे खलु ते थेरे हिं भगवन्ते हिं दस बम्भचेर समाहि ठाणा पन्नत्ता। जे भिक्खु सोचा निसम्म संजम बहुले संवर बहुले समाहि बहुले गुत्ते गुत्तिन्दिये गुत्त बम्भयारि सया अपमत्ते विहरेचा। इमे खलु ते थेरे हिं भगवन्ते हिं दस बम्भचेर समाहि ठाणा पन्नत्ता। जे भिक्खु सोचा निसम्म संजम बहुले संवर बहुले समाहि बहुले गुत्ते गुत्तिन्दिये गुत्त बम्भयारि सया अपमत्ते विहरेचा। तंजहा विवित्त शयणासनायिं सेविज्जा से निगंथे नो इत्थि पशुपण्डग संसत्तायिं शयणासनायिं सेवित्ता हवई से निगंथे तं कहमिति चे। आयरिय आह। निग्गन्थस्स खलु इत्थि पशुपण्डग संसत्तायिं शयणासनायिं सेवमानस्स बम्भयारिस्स बम्भचेरे शङ्का वा कङ्खा वा वितिगिच्छा वा समुपज्जिज्जा भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पाउणिज्जा दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ भंसेजा। जम्हानो इत्थि पशुपण्डग संसत्तायिं शयणासनायिं सेवित्ता हवै से निगन्थे। नो इत्थीणं कहं कहित्ता हवै से निगन्थे। तं कहमिति चे। आयर्य आह। निग्गन्थस्स खलु इत्थीणं कहं कहे माणस्स बम्भयारिस्स बम्भचेरे शङ्का वा कङ्खा वा वितिगिच्छा वा समुपज्जिज्जा।
भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पाउणिज्जा। दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा। केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ भंसेज्जा। तम्हानो इत्थीणं कहं कहेज्जा। नो इत्थीहिं सद्धिं सन्निसेज्जाए विहरित्ता हव विहरित्ता हवै से निग्गन्थे। तं कहमिति चे। आयरिय आह। निग्गन्थस्स खलु इत्थीहिं सद्धिं सन्निसेज्जाय गयस्स बम्भयारिस्स बम्भचेरे संकावा कङ्खावा वितिगिच्छा वा समुपज्जिज्जा। भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पाउणिज्जा। दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा। केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ भंसेज्जा। तम्हा खलु नो निग्गन्थे इत्थीहिं सद्धिं सन्निसेज्जा गये विहरेज्जा। नो इत्थियाणिं इन् नो इत्थीनम् इन्दियायिं मनोरमायिं मनोहरायिम् आलोयित्ता निज्जायित्ता हवै से निग्गन्थे। तं कहमिति चे। आयर्य आह। निग्गन्थस्स खलु इत्थीनम् इन्दियायिं मनोहरायिं मनोरमायिम् आलोये माणस्स निज्झायमाणस्स बम्बयारिस्स बम्बचेरे संखावा कङ्खावा वितिगिच्छा वा समुपज्जिज्जा। भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पाउणिज्जा। दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा। केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ भंसेज्जा। तम्हा खलु निग्गन्थे नो इत्थीनम् इन्दियायिं मनोहरायिं मनोरमायिम् आलोयेज्जा निज्झायेज्जा। नो इत्थीनं कुडुन्तरंसि वा दुसन्तरंसि वा भित्तन्तरंसि वा कुय्य सद्दं वा रुय्य सद्दं वा थणीय सद्दं वा कन्दिय सद्दं वा विलविय सद्दं वा सुणेत्ता हवै से निग्गन्थे। तं कहमिति चे। आयर्य आह। निग्गन्थस्स खलु इत्थीनं कुडुन्तरंसि वा दूसन्तरंसि वा भित्तन्तरंसि वा कुय्य सद्दं वा रुय्य सद्दं वा गीय सद्दं वा हसिय सद्दं वा थणीय सद्दं वा कंदिय सद्दं वा विलविय सद्दं वा सुणे माणस्स बम्बयारिस्स बम्बचेरे संका वा कंखा वा वितिगिच्छा वा समुपज्जिज्जा। भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पाउणिज्जा। दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा। केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ भंसेज्जा। तम्हा खलु निग्गन्थे नो इत्थीनं कुडुन्तरंसि वा दूसन्तरंसि वा भित्तत्त भित्तन्तरंसि वा कुय्य सद्दं वा रुय्य सद्दं वा गीय सद्दं वा हसिय सद्दं वा थणीय सद्दं वा कंदिय सद्दं वा विलवीय सद्दं वा सुने माणे विहरेच्चा। जो निग्गंथे पुव्वरयं पुव्वकीलियम् अनुसरित्ता हवै से निग्गंथे तं कहमिति चे। आयरिय आह निग्गन्थस्स खलु पुव्वरयं पुव्वकीलियम् अनुसरमाणस्स बम्बयारिस्स बम्बचेरे संकावा कंखावा वितिगिच्छा वा समुपज्जिज्जा भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पावणिज्जा दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ भंसेज्जा तम्हा खलु नो निग्गन्थे पुव्वरयं पुव्वकीलियम् अनुसरेज्जा। नोपणीयम् आहारम् आहारित्ता हवै से निग्गन्थे तं कहमिति चे। आयरिय आह निग्गन्थस्स खलु पणीयं पाणभोयणम् आहारे माणस्स बम्बयारिस्स बम्भचेरे संकावा कंखावा वितिगिच्छा वा समुपज्जिज्जा भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पावणिज्जा दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ भंसेज्जा तम्हा खलु नो निग्गन्थे पणीयम् आहारम् आहारेच्चा। नो ऐमायाये पाणभोयणम् आहारेत्ता हवै से निग्गन्थे तं कहमिति चे। आयरिय आह निग्गन्थस्स खलु ऐमायाये पाणभोयणम् आहारे माणस्स बम्बयारिस्स बम्भचेरे संकावा कंखावा वितिगिच्छा वा समुपज्जिज्जा भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पावणिज्जा दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ भंसेज्जा तम्हा खलु नो निग्गन्थे ऐमायाये पाणभोयणं भुञ्जिज्जा। नो विभूषावाये हवै से निग्गन्थे तं कहमिति चे। आयरिय आह विभूषावत्तीये विभूषीय शरीरे इत्थि जनस्स अभिलषणिज्जे हवै तौणं तस्स इत्थि जनेनम् अभिलष अभिलषिज्यमाणस्स बम्बयार बम्भचेरे संकावा कंखावा वितिकिच्छा वा समुपज्जिज्जा भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पावणिज्जा दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ भंसेज्जा तम्हा खलु नो निग्गन्थे विभूषाणुवायि सिया। नो रूव नो सद्द रूव रसगंध फासाणुवायि हवै से निग्गन्थे तं कहमिति चे।
आयरिय आह निग्गन्थस्स खलु सद्धरूवरसगन्धफासाणुवायिस्स बम्भयारिस्स बम्भचेरे संखावा कंखावा वितिगिच्छावा समुपज्जिज्जा भेयं वा लभेज्जा उम्मायं वा पावणिज्जा दीहकालियं वा रोगायङ्कं हवेज्जा केवलिपन्नत्ताओ वा धम्माओ बंसेज्जा। तम्हा खलु नो निग्गन्थे सद्द रूव रस गन्ध फासाणुवायि हविज्जा। दसमे बम्भचेर समाहि ठाणे हवै। भवन्ति इत्थसिलोगातञ्जः। जं विवित्तमणाइन्नं रहियं थीजणेणय बम्भचेरस्सरकट्ठा आलयं तु निसेवये। मलपल्हाय जननीं कामरागविवड्ढणिं बम्भचेररौ भिक्खू थीकहं तु विभज्जये। समं च सन्थवं थीहिं सङ्कहं च अभिक्षणं बम्भचेररौ भिक्खू निच्चसो परिवज्जये। अङ्गपच्चङ्गसण्ठाणं चारुल्लवियपेहियं बम्भचेररौथीनं चक्षुगिज्झं विभज्जये। कुय्यं रुय्यं गीयं हसियं थणियं कन्दियं बम्भचेररौथीनं सोयगिज्झं विभज्जये। हासं किड्डं रयिं दप्पं सहसावत्तासियाणिय बम्भचेररौथीनं नाणुचिन्ते कयायिवि। पणियं भत्तपाणं तु खिप्पं मयविवड्ढणं बम्भचेररौ भिक्खू निच्चसो परिवज्जये। धम्मलद्धम्मियं काले जत्तत्थं पणिहाणवं नायिमत्तं तु भुञ्जैज्जा बम्भचेररोसया। विभूसं परिवज्जैज्जा शरीरपरिमण्डलं बम्भचेररौ भिक्खू सिंगारत्थं न धारये। सद्धे रुवेय गन्धेय रसे फासे तहेवय पञ्चविहे कामगुणे निच्चसो परिवज्जये। आलोथी जणायिन्नो थीकहाय मनोरमा सन्थवो चेव नारीणं तासिं इन्दियदा दरिसणम्। कुय्यं रुय्यं गीयं हसियं भुत्तासियाणिय पणीयं भत्तपाणं च ऐमायं पाणभूयणं। गत्तभूषणमिट्ठं च कामभोगाय दुज्जहा नरसत्तगवेसिस्स विसं तालौढं जहा।
दुज्जये कामभोगेय निच्चसो परिवज्जये संकट्ठाणि संकट्ठाणाणि सव्वाणि वज्जेज्जापणिहाणवम्। धम्मारामे चरे भिक्खु धीमं धम्मसारहि धम्मारामरये दन्ते बम्भचेर समाहिये। देवदानव गन्धर्वा जखरखस किन्नरा बम्भयारिं नमंसन्ति दुःकरं जे करेन्ति तम्। एस धम्मे धुवे निच्चे सासये जिनदेसिये सिद्धा सिज्झन्ति चाणेन सिच्छिस्सन्ति तहावरे। तिबेमि।
दीप पर्व का ये स्वाध्याय पक्ष है और ये स्वाध्याय भगवान की अंतिम देशना, परमात्मा उनके प्रति हमारी परम श्रद्धा और जो ऐसे श्रद्धेय है, हमारे प्राणाधार है, हमारे सर्वे सर्वा है। और उन्होंने जो अंतिम समय में कहा, अब वे उस सिद्ध अवस्था को पाने के बाद में हम अपने बीच में उन्हें खोजेंगे, नहीं पा सकेंगे। ऐसा वो समय आने वाला है और उस समय जो कहा गया है वो इतना महत्वपूर्ण है, इतना आवश्यक है कि हमारी तो क्या आने वाली शताब्दियों तक लोग उन्हें सुनना चाहेंगे, ऐसी वो वाणी है। हमारे अतीत में 2500 वर्ष तक लोगों ने उनको सुना है और हमारे आने वाले और भी हजारों वर्ष, गिनती नहीं है उसकी। और हो सकता है, और हो सकता क्या है, निश्चित है, यही वाणी, यही बोध आने वाले तीर्थंकर भी वही बोध दुनिया को देंगे।
ऐसा ये महत्वपूर्ण बोध जो भगवान ने दिया है, उसका स्वाध्याय कर रहे हैं। परम भाग्यशाली है हम कि ये खजाना हमारे हाथ लगा है और जिनकी कृपा से लगा है, जिन्होंने हमारे भीतर ये रस जगाया है, परम श्रद्धेय आचार्य श्री ताइमा के चरणों में हम कृतज्ञता पूर्वक वंदन करते हैं। और साथ ही हमारी ये श्रुत, बहुश्रुत जो रहे हुए हैं, जिन्होंने अब तक इसे संजोया है, सुरक्षित रखा है, उसको स्पष्ट किया है, वही दिया है, उनके प्रति भी इस दीर्घ ज्ञानाराधक साधनारत महान दिव्यात्माओं के चरणों में भी हम वंदन करके, उनके प्रति आदर भाव प्रकट करके फिर हम इसको ग्रहण करते हैं। जो ग्रहण करना है वो इतना महत्वपूर्ण है, तो जो दे रहा है वो कितना महत्वपूर्ण है। तो उसके प्रति भी, ज्ञान के प्रति और ज्ञानदाता के प्रति आदर भाव से भर करके हम ये स्वाध्याय कर रहे हैं। Uttaradhyayan Sutra आचार्य श्री जी ने सन 1971 के कलकत्ता चातुर्मास के बाद में इसका अनुवाद और प्रकाशन किया। इतना सुंदर, इतना सटीक, इतना शुद्ध, और उसे ही हम आज पढ़ रहे हैं। आज सोलहवां अध्ययन है। जितने, जितना ज्ञान महत्वपूर्ण, जितने शब्द महत्वपूर्ण, उतने ही प्रिय शब्दों को हमने प्रिय आवाज के साथ में सुना है। संघमित्रा जी ने बहुत ही सुंदर, और ये दो रूपों में है, गद्य रूप में है, पद्य रूप में है, और दोनों को भी पढ़ना, धार धार पढ़ जाना, गाना जैसा तैसा बेसुरा गाना, उसमें आनंद नहीं आता है। अगर पढ़ना है, बोलना है, उच्चारण करना है, तो वो भी कितने मधुर भावों के साथ में, और गाना है तो वो भी कितना मधुराति मधुर स्वर में गाना है। और हम सुन रहे हैं तो हमें भी श्रुति प्रिय, सुनने में अच्छा लग रहा है, आवाज अच्छा लग रहा है, तो हमारे भाव भी इतने ही अच्छे हो कि उन अच्छे भावों के साथ में हम सुने और समझें। ये ब्रह्मचर्य अध्ययन महत्वपूर्ण है। ये साधना किसको कहते हैं ब्रह्मचर्य? क्या है ब्रह्मचर्य? कोई भी नाम दो, साधना की शुरुआत और साधना की परिणति, साधना का प्रारंभ, वो बीज, आम का बीज है तो वो आम का ही बीज है, और जब फल आते हैं तो उसे क्या कहते हैं? पत्ता है तो आम का पत्ता है, पेड़ है तो आम का पेड़ है, और फल है तो आम है। तो जो प्रारंभ है साधना का, वही नाम उस वृक्ष का, उस पत्ते का, उस फल का है। जो सिद्धि है, जो साधना है और साधना का शुभारंभ है, चाहे उसे स्वरूप बोध कहो, आत्मरमन कहो, ब्रह्मचर्य कहो, किसी भी नाम से कहो। तो ब्रह्मचर्य इसका अर्थ है स्वरूप का बोध, ज्ञान, ब्रह्म ज्ञान। परमात्मा स्वरूप क्या है उसका ज्ञान, और वह परम स्वरूप मेरा स्वरूप है। मेरा स्वरूप क्या, मेरा स्वभाव क्या, ये खोजने के लिए साधक निकला है। उसकी खोज है ब्रह्मचर्य की। और वो ब्रह्मचर्य, और केवल ब्रह्मचर्य नहीं, ब्रह्मचर्य समाधि स्थान, ब्रह्मचर्य के लिए जो साधना कर रहे हैं वो साधना समाधि भाव में हो, तो ऐसे कौन से समाधि स्थान है उसकी चर्चा इस अध्ययन में है। ब्रह्मचर्य स्वरूपोत एक ज्ञान में गया और एक भाव में आया है ब्रह्मचर्य, मतलब स्वरूप रमन। और उस स्वरूप रमन के लिए कहाँ बैठोगे, कहाँ वो रमन, कहाँ रमोगे? उस रमने के लिए, उस आनंद की प्राप्ति के लिए कहाँ खोज, उस खोज के लिए क्या आवश्यक है, कैसा आपको खोज, कैसी खोज करना है, और उस खोज के लिए चलते समय में किस रास्ते से चलना है, वह रास्ता कैसा होना चाहिए। चल रहे हैं जहां तहां ठोकर खा करके चलोगे, जहां तहां गिरते पड़ते चलोगे, तो भाग जाओगे उस रास्ते से कि रास्ता खतरनाक है। तो चलना है तो समाधि भाव में चलना है। और समाधि कैसे रहेगी कि रास्ते में कोई व्यवधान न हो, रास्ते में कोई कांटे न हो, रास्ते में कोई चोट लगे ऐसी चीजें न हो, तो वो रास्ता कैसे हो सकता है? गिर पड़े, जिस पत्थर से ठोकर खाई उस पत्थर को ही ओ हो हो, यही मेरे लिए प्रिय है, यही आनंद देने वाला है। ये एक भ्रम पैदा किया है और इस भ्रम का नाम ही अब्रह्म है। साधना करनी है। पक्षी जैसे आकाश में उड़ता है, जितनी ऊंचाई की उड़ान का आनंद लेता है तो फिर वो धरती पर आता है, धरती से टूट करके नहीं जाता है वो, फिर धरती पर आना होता है। एक साधक आत्मरमण और स्वरूप बोध की उड़ान तो भरता है, लेकिन फिर इस शरीर में ही रहता है वो। इस शरीर, ये शरीर संसार में है, इस शरीर की इंद्रियाँ है, वो अपना अपना कार्य कर रही है। तो वो जब कार्य कर रही है तो वो इंद्रियाँ ये समझ रहने लगी है कि ये कार्य ही मुझे आनंद देने वाला है। जो इंद्रियाँ आँख दृश्य देख रही है, कान सुन रहे हैं, नाक गंध ले रही है, शरीर स्पर्श ले रहा है, और ये स्पर्श बहुत अच्छा लग रहा है, ये दृश्य बहुत अच्छे लग रहे हैं, उसी में रहो, ये भोजन बहुत अच्छा लग रहा है, वही रोज रोज करो, वो अपरिमित खाते जाओ, खाते जाओ, खाते जाओ। अनुभव है हमारे। कितनी देर आप वो दृश्य देखते रहोगे, कितनी देर वो सुनते रहोगे, कितनी देर भोजन करते रहोगे, कितनी देर स्वाद लेते रहोगे, अंत में जाकर के उसके दुखद परिणाम सामने आते हैं और फिर भी हम समझते हैं कि बड़ा स्वादिष्ट भोजन आनंद देता है, बड़े गहने अच्छे अच्छे बहुत सुख दे रहे हैं, बहुत बढ़िया वस्त्र, आनंद मजा आ रहा है। लेकिन जैसे ही घूम फिर करके आते हैं तो आने के साथ ही वो कपड़े उतार दो, वो जेवर उतार दो, वो बाजार का माहौल छोड़ दो और घर में शांति से रहो।
ये भ्रम, और फिर उस भ्रम में जी रहे हैं, फिर उस तरफ भाग रहे हैं। इतनी नासमझी भरी जो यात्रा है, ये नासमझी ही अब ब्रह्म है, ये नासमझी ही असमाधि स्थान है। तो ये भ्रम को तोड़ना ही ब्रह्मचर्य है, इस भ्रम को तोड़ना ही ब्रह्मचर्य है। और उसके लिए हम जो इंद्रिया कोलाहल पैदा कर रही है, गिरते हैं और फिर वहीं से चलते, फिर गिरते हैं, फिर उठ करके फिर वही रास्ता, वही चलना, वही खाना, वही पीना, वही देखना, वही सोना, उसी में आनंद ले रहे हैं। तो ये बार बार जो पुनरावृत्ति हम जो कर रहे हैं वो अब्रह्म है। और उस पुनरावृत्ति को तोड़ना, उस श्रृंखला को तोड़ना और वहां से अलग हट करके आ जाना, और ये जरूरी है क्योंकि बार बार आपने गद्य जब सुना है इसका प्रारंभ में जो ये स्थान बताए नौ, उसमें हमने देखा है कि जब तुम ये करोगे तो लोग तुम्हें एक शराबी के दुकान पर जा करके खड़े रहोगे, उन शराब पीने वालों के बीच में उसी के टेबल पर जा करके बैठोगे, तो क्या होगा? देखने वाला क्या समझेगा? आप शराब पी रहे हैं। शंकावा कंकावा, इस ऐसे असमाधि स्थान पर जाओगे तो मत जाना, क्योंकि आपके बारे में आपका व्यक्तित्व धूमिल हो जाएगा, आपका कर्तृत्व धूमिल हो जाएगा। उसे धूमिल मत होने दो। अगर वह धूमिल हुआ तो कोलाहल पैदा होगा, शोर शराबा पैदा होगा और घबरा करके फिर तुम्हारा पतन होकर के तुम उस बार बार उसी में रचना। एक गहरे कुएं में से बाहर निकालने के लिए व्यक्ति कुछ प्रयत्न करता है, उस कुएं की दीवारें चढ़ता है, चढ़ते चढ़ते फिर धड़ाम से गिर करके वापस उसमें चला जाता है। इस तरह से जब लोग शंका करेंगे, लोग तुम्हारी निंदा करेंगे, जब तुम्हारा व्यक्तित्व खराब हो जाएगा तो तुम गिर करके फिर उस कुएं में गिर जाओगे। इसलिए ऐसे स्थान को छोड़ देना जहां तुम्हारे बारे में लोग तुम्हारी निंदा आलोचना करेंगे। तो ऐसा क्या है?
ऐसा क्या है? दो प्रकार से होगा। एक, तुम्हारा शरीर और तुम्हारा व्यक्तित्व। व्यक्तित्व धुला, धूमिल होगा और शरीर बीमार हो जाएगा, अस्वस्थता आ जाएगी। कैसे अस्वस्थता आएगी? रोगायंका देहकालीन व रोगायंका हवेजा, तुम बीमार हो जाओगे। लगातार 24 घंटा बहुत अच्छी चीज है, बहुत स्वादिष्ट भोजन है, और कह करके खाते रहोगे, खाते रहोगे, खाते रहोगे, तो क्या हो जाएगा? वॉमिट होगी, अपचन होगा, बीमारियां घेर लेगी। और ऐसे बीमारी में आप न बिजनेस कर सकेंगे, न स्वाध्याय कर सकेंगे, न कोई आपका प्रिय व्यक्ति आया है तो उससे बातचीत कर सकोगे, उसके साथ में आनंद ले सकोगे, कुछ भी नहीं कर सकोगे। हॉस्पिटल के जाना कौन पसंद करेगा? हॉस्पिटल में रहना कौन पसंद करेगा? एक बीमार व्यक्ति भी कहता है कि मुझे हॉस्पिटल में नहीं रहना है। तो ऐसा ये असमाधि स्थान है। इसलिए इन समाधि स्थानों को छोड़ो। आश्चर्य है कि एक तरफ हमारी वाणी कैसी होनी चाहिए? मधुर होना चाहिए। लोग हमें देखें तो खुश होने चाहिए, लोग हमारे साथ में बैठना पसंद करें, लोग हमें सुनना पसंद करें। और इस असमाधि स्थान क्या है? समाधि स्थान क्या है? किसी का रोदन सुने, किसी की विकृत भाषा सुने, विकारग्रस्त वचन सुने, विकारी लोगों को हम देखें, चाहे वो कितने भी सजे सवरे हो, चाहे वो कितना भी सुंदर लगता हो, लेकिन ये सुंदरता उस कुरूपता को छुपाने वाली सुंदरता है। एक मरे हुए व्यक्ति, मृत व्यक्ति, और उसके पास में अगर स्वादिष्ट भोजन रखा तो क्या वो व्यक्ति उस स्वादिष्ट भोजन का रस ले सकेगा? उसको कितना भी श्रृंगार उसका किया जाए, कितने भी अच्छे कपड़े पहनाए जाए, कितने भी अच्छे जेवर पहनाए जाए, तो क्या है, क्या है फर्क समझ में आया? एक मृत व्यक्ति है।
उसका रूप, उसका सौंदर्य, उसका पहनना, उसका ओढ़ना और उसका जीवन, जिसके अंदर में विकार ग्रस्त है व्यक्ति और उसका सुंदर होना और एक शुद्ध परम विशुद्ध व्यक्ति की सुंदरता। हम भक्तामर स्तोत्र पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ते हैं भक्तामर स्तोत्र में? भगवान के कहाँ विराजे है, कितने सुंदर है, कितनी भव्यता है, उनके शरीर का वर्णन, उनके सिंहासन का वर्णन। क्या मतलब? सुंदरता से भागने को नहीं कहा है, उस विशुद्ध आत्म भावों की सुंदरता वस्तुति के योग्य है। और भीतर में जहाँ विकार भरे पड़े हुए हैं और उसको सजाया गया है, तो वो विकार पैदा करने वाले हैं, बीमारियाँ पैदा करने वाले हैं। अगर एक पानी सुंदर स्वच्छ पानी एक गड्ढे में भर करके रख लीजिए, क्या पैदा होगा? क्या पैदा होगा? पानी गंदा हो जाएगा, मिट्टी में मिल जाएगा, काई पैदा होगी, मक्खी मच्छर पैदा होगी। तो इसलिए ऐसे बीमारियाँ पैदा करने वाले स्थानों से, ऐसे गंदे तालाब से दूर रह करके क्षीर समुद्र में आ जाइए, उस समाधि भाव में आ जाइए। आपको फिर उड़ान ऊँची भर करके आत्मरमणता के साथ साथ इस शरीर की भी आवश्यकता पूरी करनी है। तो उसके लिए भोजन भी लेंगे तो कैसा भोजन लेंगे कि मेरे साधना में जितना आवश्यक है, इस शरीर की रक्षा के लिए जिस भोजन की जरूरत है, उतना ही परिमित संयमित भोजन मैं लूं। ऐसे आसन पर बैठूं कि जिस आसन से बैठने के बाद में मैं अपने समाधि भाव में रह सकूं। ऐसे आसन पर न बैठूं कि वहाँ बैठने के बाद में मेरी साधना खंडित हो जाए, मेरी मर्यादा स्खलित हो जाए, मेरा जीवन उस रास्ते पर चलूं जहाँ फिसलन नहीं है, उस रास्ते पर चलूं जहाँ कांटे नहीं है, उस रास्ते पर चलूं जहाँ पत्थर नहीं है, जहाँ चोट न लगे, जहाँ फिसल न जाए, उस रास्ते पर चलूं जहाँ मेरे आसपास उस दिव्यात्माओं के जीवन के पुष्पों की सुगंध है।
मैं वह सुनूं जिसमें मेरी आत्मरमनता और अधिक गहरी उतर जाए। मैं वह देखूं जिसको देखने से मेरी शांति खंडित न हो, बल्कि शांति में वृद्धि हो। मैं बैठूं गुरुओं के चरणों में, मैं रहूं उनके सानिध्य में, मैं सुनूं प्रभु की वाणी, मैं दर्शन करूं दिव्यात्माओं की। इस संसार में भी जहां जहां मेरी नजर पड़े वहां मैं दिव्यता को खोजूं और दिव्यता को देखने की कोशिश करूं, उस गंदगी की तरफ नहीं जो मन को विकारों से भरे, जो मन को विकार से भरते। अगर कचरे के ढेर पर जा कर के बैठेंगे तो हमारा शरीर भी कचरा हो जाएगा, और मंदिर में जाकर के बैठेंगे तो ये शरीर साधना में संलग्न हो जाएगा। ये शरीर अगर गंदे तालाब में जाकर के पड़ा रहा, सड़ता रहा, तो इस शरीर में कीड़े पैदा होंगे और हम दिव्यता के साथ में बैठेंगे, उनकी सेवा में रहेंगे, तो दूसरों की जीवन की पीड़ा को दूर करने वाला ये शरीर होगा। स्वयं पीड़ित होने वाला नहीं होगा, स्वयं गंदा होने वाला नहीं होगा, लेकिन दूसरों को भी अच्छा लगे ऐसा दिया। हम तीर्थंकरों के चलने के विहार की चर्चा करते हैं कि पादौ पदानि तव यत्र जिनेन्द्र दत्त पद्मानि तत्र विबुधा परिकल्पयन्ति। परमात्मा के जहां चरण पड़ते हैं उस धरती पर पद्म कमल खिलते हैं। तो हम ऐसे चले, ऐसे देखें, हमारे भावों से हमारे वाणी में क्रोध भरा हुआ न हो, हमारी क्रिया में विनय हो, नम्रता हो, हमारे वाणी में शुभ वचन हो। ये ब्रह्मचर्य है और उसकी ये मर्यादा है। ये नियम, ये जो दस समाधि स्थान बताए हैं जिसकी चर्चा इन गाथाओं में की है, ये जो दस समाधि स्थान बताए हैं कि कोलाहल से आकीर्ण स्थान जहां से विकृति पैदा होती है, ऐसे स्थान पर न जाए, ऐसे स्थानों की कथा न करे, उनसे परिचय न करे। मतलब अगर एक पुरुष है तो उसके लिए स्त्री और एक स्त्री है तो उसके लिए पुरुष। उनकी इंद्रियों को ना देखे, उनके कूजन रोदन गीत न सुने और भोगों और सहवास का स्थान का स्मरण न करे।
छोड़ के अकेले बैठे, एकांत में बैठे, किसका विचार करोगे, किसको सोचोगे? पूर्व भोगों का स्मरण करके उसका चिंतन मत करना। अच्छा अवसर मिला है कि हम भक्ति भाव में रहे, आत्मरमणता में रहे, प्रभु की स्तुति में कुछ बोले, कुछ स्वाध्याय के उस पृष्ठों को देखें, वो पढ़े। ऐसे न करके हम उस विकारों में, उस गंदगी में रहे हुए जीवन को याद करके उसी का चिंतन न करें और बार-बार अधिक मात्रा में भोजन न करें। शरीर को सजाने की इच्छा और ये सब जो है, ये दिखने में तो बहुत सुंदर लगेंगे, ये ताल वृक्ष की तरह है, विष भरे फल है, इनका सेवन करोगे तो शरीर में विष ही फैलेगा। तो इन सम असमाधि स्थान को छोड़ना है और समाधि भाव में रहना है। भाग्यशाली है आप कि प्रातः काल इस समय में आपके यहाँ पर कोई प्रातः काल नहीं होकर के दूसरा समय होगा, लेकिन इस समय में आप भगवत वाणी का श्रवण कर रहे हैं, सुन रहे हैं। क्या सुन रहे हैं? आप बोल रहे हैं, प्रभु के वचन को दोहरा रहे हैं। जो भगवान ने बोला है उसी को हम दोहरा रहे हैं। उस शब्दों को दोहराने से हमारी इस जीवा का रस भी मधुर हो जाए, हमारे वचन भी मधुर हो जाए, और उनका श्रवण करके जीवन में अगर भीतर और भी भीतर उतर जाए तो हमारे कषाय सारे विलीन हो जाए। इस भाव के साथ में हम ये स्वाध्याय कर रहे हैं। आगे का अध्ययन और भी महत्वपूर्ण है। Uttaradhyayan Sutra का अर्थ है उत्तरोत्तर, एक के बाद एक, एक के बाद एक श्रेष्ठ से श्रेष्ठ अध्ययन का हम स्वाध्याय कर रहे हैं। और इन वचनों को हम बराबर स्मरण करेंगे। हम कुछ भी काम करते होंगे, कहीं भी बैठे होंगे, किसी के भी साथ होंगे, तब भी हमें ये वचन याद आए, इसका ही स्मरण करें, इसी को दोहराएं, इसी को बार-बार रटन करें।
सत्रहवा अध्ययन। सतरसमं अध्ययनं पावसमणिज्जं जे के इमे पवये नियन्ते धम्मं सुनित्ता विणो ववन्ने सुदुल्लहं लहि उम्बोहि लाभं विहरे जपच्छाय जहा सुहं तु सेज्जादढापावरणं मे अत्थि उपज्जयी भोतुं तहेव पाउं। जाणामि जं वट्टय्याउसुत्ति किं नाम काहा।
सुएण भन्ते। जे के मे पवैये निद्दासीले पगामसो भोच्चा पेच्चा सुहं सुवई पावसमणेति उच्चई। आयरि उवज्झायेहिं सुयं विणयं च गाहिये ते चेव खिंसई बाले पावसमणेति उच्चई। आयरियौवज्झायाणं सम्मं नो पडितप्पयि अपडिपूयये थद्धे पावसमणेति उच्चई। सम्मद्दमाणे पाणाणि बीयाणि हरियाणिय असंजये संजयमन्नाणे असंजये संजयमन्नमाणे पावसमणेति उच्चई। संथारं पलग फलगं पीढं निसेज्जं पायकम्बलम् अप्पमज्जियमारुहै पावसमणेति उच्चई। दवदवस्य चरै पमत्तेय भिक्षणम् उल्लङ्घनेय चण्डेय पावसमणेति उच्चई। पडिलेहे पमत्ते उव उज्जै पायकम्बलं पडिलेहणाणाउत्ते पावसमणेति उच्चई। पडिलेहे पमत्ते से किञ्चिहु निसामिया गुरुं परिभावये नित्यं पावसमणेति उच्चई। बहुमाई पमुहरे थद्धे लुद्धे अणिग्रहे असंविभागीय चियत्ते पावसमणेति उच्चई। विवादं च उदीरे अहं मे अत्तपन्नः वुग्गहे कलये रत्ते पावसमणेति उच्चई। अथिरासणे कुक्कुय्ये जत्थ तत्थ निसीयई आसनं मियणाउत्ते पावसमणेति उच्चई। ससरख पाये सुवई सेज्जं न पडिलेहै संथारये अणाउत्ते पावसमणेति उच्चई। दड्ढ दही विगय्यो दुग्ध दही विगय्यो आहारे अभिक्षणम् अरेयतवो कम्मे पावसमणेति उच्चई। अत्थन्तम्मिय सूरम्मि आहारे अभिक्षणं चोय्यो पडिचोयेई पावसमणेति उच्चई। आयरिय परिच्चाई परपासण्ड सेवये गणङ्गणीये दुब्भूये पावसमणेति उच्चई।
स्वयं गेहं परित्यज्य परगेहं सेवावडे निमित्तेन यववहरयि पावसमणेति उच्चयि। सन्नायि पिण्डं जेमेयि नेच्छै सामुदाणियं गिहिनेसि गिहिनिसेज्जं च वाहेयि पावसमणेति उच्चयि। एयारिसे पञ्चकुशील संवुडे रुवं धरे मुणिपवराण हेथिमे। अयंसिलोये विसमेव गरहिये न से इहं नेव परथलोये। जेवज्जये ए सयाउ दोसे सेसु वये होई मुनीण मज्झे। अयंसिलोये अमयं वपुये आराहये लोगमिणं तहावरं तिबेमि।
सत्य को कितनी दूर तक ले जा करके उसे समझाने की कमाल है भगवान महावीर के। कितना प्रेम पूर्ण जीवन रहा होगा कि जीवन की छोटी से छोटी बात और सूक्ष्म रूप में होने वाली असंयम की बात महावीर ने की है। एक माँ भी अपने बच्चे को जब समझाती, संभालती, संवारती, पालन पोषण करती, बड़ा करती है, तब भी वो उतनी सावधानी नहीं रख सकती होगी जितना कि हमारे प्रति प्रेमपूर्ण होकर के उस एक माँ से भी बढ़कर के दिशा निर्देशन किया है, समझाया है कि देखो अच्छा लगा जिन वचन पर श्रद्धा करके तुम प्रभु के मार्ग पर आए हो, दीक्षा ले ली और फिर हो गया कार्य पूरा। जैसे कोई एक पुत्र सोचे कि पिताजी ने मुझे अच्छा घर दिया, अच्छा बिजनेस दिया, अच्छा सब कुछ, अब बस हो गई, सब कुछ मिल गया, संसार में जो प्राप्त करना चाहिए था मिल गया। और संयम की इस यात्रा पर, पुरुषार्थ की इस यात्रा पर, साधना के इस मार्ग पर आए हो, तो यहाँ पर जब तक सिद्धि प्राप्त न हो तब तक पूर्ण विराम मत लगाना। और लगाते हो, रुक जाते हो, तो वो बार बार उस शब्द को दोहराया है। जो साधक ये सोचता है, सुदुर्लभम लहे बोहि लाभम, दुर्लभ बोधि लाभ प्राप्त करके विहरे च पच्छाय जहा सुमम तुमम। अब क्या है, दीक्षा ले ली मैंने, हो गया मैं साधु, पा लिया सब कुछ, अब मुझे क्या करना है? क्या करना है? भोचा पेचा सुहम सुहई, खा पी करके प्रमाद में पड़ा रहता है। क्या कहा महावीर ने उसके लिए? क्या कहा? बहुत चुभने वाला शब्द है, पाप श्रमण कहा। दीक्षा ले ली, श्रमण हो गए, लेकिन फिर अर्जन क्या कर रहे हो? पाए पा क्या रहे हो? पाप श्रमण, पाप जीवन का पाप कर। अगर कभी भी ऐसी कोई गलती हो जाए और हम स्वयं अपने आप को इस शब्दों से संबोधित करें तो कैसा लगेगा? कितना दुख होगा, कितनी पीड़ा होगी। कभी ऐसा मौका ना आए जिंदगी में। अगर गुरु ऐसे शिष्य को कुछ कहता है कि तुम पढ़ो, स्वाध्याय करो, गोचरी के लिए जाओ, गोचरी लेकर के आओ, विहार करो, पलेवना करो, प्रतिलेखन करो, तो क्या कहता है? स्वयं विनयम च गाहिए। उस स्वाध्याय करा रहे हैं तो उस ज्ञान को भी विनय पूर्वक ग्रहण नहीं करता है। इतनी बड़ी निधि आप जेवर किसमें रखते हैं? मूल्यवान चीजें कहाँ रखते हैं, कैसे रखते हैं? यूँ ही फेंक देते हो, डस्टबिन में रखते हो, फटे चिथड़े में बाँध करके रखते हो।
ज्वेलरी बॉक्स में रखोगे, ज्वेलरी सजा करके रखोगे, धीरे से उठाओगे कि कहीं टूटे नहीं, कहीं गिरे नहीं। एक कांच का ग्लास भी रखना हो टेबल पर तो सावधानी के साथ रखे कि टेबल पर ही रखे, नीचे ना गिरे। और जब गुरु का ज्ञान लेना हो तो कैसे लेना है? विनय पूर्वक नतमस्तक होकर के लो, धन्यता का अनुभव करके लो। जे तम ते चेव खिंसई बाले, अगर वो बाल अज्ञानी श्रमण क्रोधित होकर के जब देखो तब टक टक करते, जब देखो तब करते, ये करो ये मत करो, ये ऐसा किया वैसा किया, ऐसे क्रोध करके मत सुनना। वो ऐसा अगर कोई करता है तो वो कौन है? ये बार बार स्वाध्याय में तो दूर है, लेकिन कभी दूर आने का काम ना पड़े, कभी ना बोलना पड़े कि ऐसा जो करता है वो कौन है। ऐसा किसी को मन दुखे ऐसी बात मत बोलो। कहा बड़ों ने कहा, गुरु ने कहा, माता पिता ने कहा, मत दुखाओ किसी को। मैंने क्या किया? जो सच है वो कह दिया, मैं कोई झूठ बोला? ये क्या है? असंयम कर रहे हैं और फिर भी कह रहे हैं मैं संयम कर रहा हूं। किसी को तकलीफ दे रहे हैं फिर कहते हैं मैं सच बोल रहा हूं। कितनी बड़ी बात कह दी। ये भूलें हमसे बार बार होती, असावधानी में होती है और स्वभाव हो गया है अपने आप को सही साबित करने का, और उसके लिए कहेंगे हाँ मैंने सच बोला है। नहीं, असंजय संजय मन न माने, असंयम कर रहे हो और फिर भी मानते हो कि मैंने संयम किया है। ऐसा व्यक्ति कौन है? कौन है? पाव समन्वति उच्च ही पाप श्रमण है। और सत्य नहीं बोला है, पाप पैदा किया है। कैसे चलोगे? कैसे चलोगे? दब दब चरई पमत ये अभिखने। कहाँ पैर गिर रहा है, कहाँ चल रहे हैं, कैसे देख रहे हैं, धान धान पैर पटक करके चल रहे हैं। कब पैर पटकते हैं? दरवाजा जोर से धड़ाम से कब बंद करते हैं? क्या है वो?
हमारी क्रिया कैसी हो? हम हाथ भी उठाते हैं, ठीक है गुरु ने कहा ये करो वो करो, नहीं किया, क्रोध किया, ठीक है, सब ठीक है, लेकिन तुम भोजन तो करोगे ना, क्रिया तो करोगे। तुम अपने मन को रमाने के लिए वॉक पर जाओगे, अच्छा फूल देखा तो वहां पहुंच जाओगे, कुछ तो क्रिया करोगे ही। लेकिन वो क्रिया भी कैसी होनी चाहिए, उस क्रिया से भी तुम्हारा व्यक्तित्व झलकता है। तुम्हारी क्रिया दर्पण है, उस दर्पण में तुम ही दिखाई दे रहे हो। अगर आप अच्छे कपड़े पहन करके ऑफिस जाते हैं, अच्छे कपड़े पहन करके पार्टी में जाते हैं, क्यों अच्छे कपड़े पहन करके जाते हैं कि हम जरा अच्छे दिखाई दे, हम अच्छे लगे, हमारा स्टैंडर्ड लगा। तो जब हम बात करते हैं तो कैसी बात होनी चाहिए? हम अगर हाथ भी उठाते हैं तो कैसे उठना चाहिए? एक आशीर्वाद से हाथ उठना चाहिए कि किसी को धक्का देने के लिए हाथ उठना चाहिए। इन क्रियाओं में हमारा व्यक्तित्व दिखाई दे रहा कि हम किस भाव से भरे हुए हैं। कांचत तत्थ निसीयई आसनम भी अनामुले, एक आसन भी उठा करके तुम रखोगे तो उसको कैसे रखोगे? एक आसन बिछा करके भी तुम बैठोगे तो कैसे बैठोगे? बैठे हैं तो पैर ही हिला रहे हैं, कुछ सुन रहे हैं तब भी हाथ कहीं आंखें मसल रहा है, कहीं नाक में अंगुलियां डाल रहे हैं, कहीं कान में अंगुलियां डाल रहे हैं। ये अनावश्यक क्रिया है। जो करता है वो पावसमनेति उच्चैः। हमारा जीवन प्रतिबिंब बने, हमारा, हमारी क्रिया हमारा प्रतिबिंब बने। भगवान का प्रतिबिंब दर्पण में देखोगे तो भगवान ही दिखाई देंगे। और हम इस दर्पण में दिखाई दे किसी को तो क्या दिखाई देना चाहिए? और फिर कोई कहता है कि ऐसे गुस्से में क्यों देख रहे हैं, ऐसे ऊंची आवाज में क्यों बोलते हैं, तब कैसा लगता है? अगर अच्छा नहीं लगता है तो मत करो ऐसा, सुधार लो अपने आप को, बन जाओ पुण्य श्रमण।
बन जाओ पुण्य बदल दो अपने आप को। बस इतनी छोटी छोटी दम दम सकते धन धन पैर पटक के मत चलना। कोई सोया है, बीमार है, सिर में दर्द है और उसके पास से पैर पटक करके जाओगे तो उस व्यक्ति को असाता होगी कि नहीं होगी? हुँ? कोई सोया है, आराम कर रहा है, थका हुआ आया है, अगर कैसे सोए हैं? क्या कर आपको पूछना ही है तो जरा पूछिए, थके हुए हैं, मैं करूं कुछ आपके लिए? अगर ठंड लग रही है और वो बिना ओढ़े हुए सोया है तो उसको चादर ओढ़ा दीजिए। हम क्या देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं? अगर ये बाहर की क्रिया भी हमारी ठीक नहीं है तो हमारे भीतर की हम किसी के सुख को, दुख को क्या समझेंगे, क्या देखेंगे, कैसे भूतानुकंपी बनेंगे? एक श्रमण को दयापूर्ण, प्रेमपूर्ण होना चाहिए तो वो कैसे होगा? कैसे अपने अंदर में झांकोगे, कैसे अपने आप को देखोगे जब ये बाहर की क्रिया भी हमें अपनी नहीं दिखाई देती है? तो भगवान किसके लिए कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं? हमारे अपने लिए कह रहे हैं। हमारे जीवन की सुख शांति इसी में छुपी हुई है। कोई दूसरा प्रेम से बोले तो बहुत सुख मिलता है, लेकिन हम अगर क्रोध में बोलते हैं तो हम अपने आप को दुख दे रहे हैं, हम अपने आप को सता रहे हैं, हम अपने आप को पीड़ा दे रहे हैं, हम अपने लिए ही पाप का उपार्जन कर रहे हैं। इसलिए पाप श्रमण कहा है। तो इस बातों को थोड़ी सावधानी के साथ में हम चलेंगे, यही हमारी जगह। आगे का अध्ययन।
अट्ठारसमं अज्जयणं संजयेज्जं कम्पिले नयरे राया उद्दीन बलवाहणे नमेणं संजये नाम मिगवम् ओवणे गये हयाणिये गयाणिये रहाणिये तहेवय पायत्ताणि मयया सौवो परिवारिये मियेच्छुभित्ताहय गवो कम्पिल्लुज्जाणकेसरे भीये सन्ते मिये तत्थ वहेयि रसमुच्चिये। अकेसरं मि उच्चाणे अणगारे तोधणे सज्जाय जाण संजुत्ते धम्मजाणं जियायै अप्पोवमण्डवं मी जायई जवियासवे तस्सागये मिये पासं वहेयि से नरावये। अह आस गौराया खिप्पमागम्म सोतहिं हये मियेतु पासित्ता अणगारं तत्पासयि। अहरा संभन्तो अणगारो महाहौ मयेउ मन्दपुण्येणं रसगिद्धेण जन्तुणा। आसं विसज्जयिताणं अणगारस सोनिवो वणयेण वन्दये पाये भगवं एतमेखमे। अहमोणेन सो भगवम् अणगारे जाणमस्ये। रायाणं न परिमन्ते तौ राया भयद्दो संजवो अहमस्येति भगवं वाहराहि मे। कुद्धेतैण अणगारे दहेज नरकोडियो। अभवोपत्तिवातुभ्यम् अभयदाया भवाहिय। अणिच्चे जीवलोगम्मि किं हिंसाय पसज्जसि। जया सौवं परिचज्ज गन्तव्यमवसस्सते। अणिच्चे जीवलोगम्मि किं रज्जं विपसज्जसि। जीवियं चैव रूपं च विज्जुसम्पाय चञ्चलं जत्तं तं मुज्जसि रायं पेच्चत्तं नावबुज्जसि।
दाराणीय सुयाचेव मित्ताय तः बन्धवा जीवन्तमणुजीवन्ति मयं नाणो वयन्ति निहरन्ति मयं पुत्ता पियरं परमदुःखिया पियरो वितः पुत् बन्धुरायं तवं चरे तहो तेन जिये दौवे दारेय परिरक्षिये कीलन्तेन कीलन्तन्ने नरारायं हट्टतुट्टमलङ्किया तेणावीजं कयं कम्मं सुहं वा जैवा दुहं कम्मुणा तेन संजुतो गच्छयेउ परं भवं। सोण तस्स सो धम्मं अणगारसन्तिये महया संवेगनिर्वेयं समावन्नो नराहिवो। संजवो चैवं रज्जं निखन्तो जिणशासने गद्दबालिस भगवो अणगारसन्तिये चिच्चारट्ठं पौवय्ये खत्तिये परिभासयि जहाते दिशयि रुवं पसन्नं ते तणाजमणो किं नामे किं गोते कसट्ठा एव माहणे कहं पड़ेयरसि बुद्धा कहं विणीयेति वुच्चसि संजो नाम नामेणं तहा गोतेण गोयमो गद्दभाली ममायरिया विद्याचरणपार्यगा किरियम् अकिरियं विनयम् अन्नाणं च महामुनि। एहिं चौहिं ठाणहिं मेयन्ने किं पभासयि। ए पाउ करे बुद्धे नायये परिनिवुडे विद्याचरण संपन्न।
सच्चे सच्च परक्कमे पडन्ति नरये घोरे जे नरा पावकारिणो दिव्यं च गयिं गच्छन्ति चरित्ता धम्ममारियं माया उय्यमेयं तु मुसाभासा निरत्तिया संयममाणो विअहं वसामि इरियामिय सौवे ते वियामज्जं मिच्छादिट्ठि अणारिया विज्जमाणे चरे लोये सम्मं जाणामि अपगम्। अहमासि महापाणे जुइमं बरिस सोम मे जासा पाली महापाली दिव्वा वरिस सोवमा सेचुए बम्बलो गाओ मानुसं भवमागये अपणोय परेसिं च आउं जाणे जहातः नाणारुइं च छन्दं च परिवज्जे ज सञ्जये अणट्ठा जेय सौवत्था ए विज्जामणु संचरे पडिक्कमामि पसिणाणं परमन्ते हिं वा पुणो अहो उत्थिये अहोरायं ए विज्जातवं चरे जञ्च मे पुच्छसि काले सम्मं शुद्धेन चेयसा तायिं पाउ करे बुद्धे तं नाणं जिणशासने किरियं चरोयये धीरे अकिरियं परिवज्जये दिट्ठिये दिट्ठिसम्पन्ने धम्मं चरसुदुच्चरम् एयं पुन्नपयं सोच्चा अत्त धम्मो वसि भियं भरहो विभारहं वासं चेच्चा कामायि पौवये सगरो विसागरन्तं भरवासं नराहिवो ईश्वरीयं केवलं हिच्छा दयाये परिनिर्वुडे।
चैत्ता भारहं वासं चक्कवट्टी महीड्डियो पौवज्जमब्बुभगवो मय मगवं नाम महाजसो सणं कुमारो मुनिसिन्धो चक्कवट्टी महीढियो पुत्तं रज्जेठ वित्तान् विरायातवं चरे चैत्ता भारहं वासं चक्कवट्टी महीढ्यो सन्ति सन्ति करे लोये पत्तो गई मणोत्तरम्। इक्खागराय वसमो कुन्थो नाम नराहिवो विखाय कित्ति धीमं पत्ति पत्तो गई मणोत्तरं सागरन्तं जहेत्ताणं भरहं नरवरीसरो अरोय अरयं पत्तो पत्तो गई मणोत्तरं चैत्ता भारहं वासं चक्कवट्टी नराहियो चैत्ता उत्तमे भोये महापौमे तवं चरे। एगच्छत्तं पसाहित्ता महिमाणुनिसूरणो हरिसेणो मणुसिन्धो पत्तो गई मणोत्तरम् अन्यो राय सहस्रेहिं सुपरिचायिदमं चरे। जयनामो जिणकायं पत्तो गई मणोत्तरं दसन्नरज्जं मुय्यं चैताणमुणीचरे दसन्न भद्दो निखन्तो सखं सक्केण चोय्यो। नमी नमेयि अप्पाणं सखं सक्केण चोय्यो। चयूणगेहं वैदेही सामान्ये पज्जुवट्टियो। करकण्डु कलिङ्गेषु पञ्चालेषु यदुम्महो नमीराया विदेहेषु गन्धारेषु यनगयी ए नरिन्दवसभा निखन्ता जिणशासने पुत्ते रज्जेठ वित्ताणं सामन्ये पज्जुवट्ठिया सो वीरराय वसभो चेच्चारज्जं मुणीचरे उद्दायणो पौवय्यो। गैमणोत्तरं तहेव काशीराया सेहो सच्च परक्कमे काम भोगे परिचज्ज पहणे कम्म महावणं तहेव विजवोराया अणट्ठाकेति पौवये रज्जं तु गुणसम्मिद्धं पयहेतु महाजसो तहेवुग्गं तवं किच्चा औवकित्तेन चेयसा महाबलो रायरिषि अद्दाय शिरसा शिरं कहं धीरो अहेऊहिं उम्मत्तो वमहिं चरे ए विशेषमादाय सूरा डडपरक्कमा अत्यन्त नियाणखमा सच्चा मे भारिया भासिया वै अतरिंसु तरन्तेगे तरिसन्ति अणागया। कहं धीरे अहे ओहिं अत्ताणं पर्यावसे सौवसङ्गनिमुक्के सौवसङ्गविनिमुक्के सिद्धे हवै नीरये तिबेमि।
विलक्षण है ये अध्याय। प्रथम चौबीस गाथा में एक महत्वपूर्ण घटना और एक संक्षिप्त, एक ही पंक्ति का ऐसा दिव्य उपदेश है, सूत्र है जीवन का, महत्वपूर्ण है। संजयीय नाम भी इस अध्याय का महत्वपूर्ण है। ये संजय सम्यक प्रकार की जय प्राप्त करने वाला ये अध्याय है। किसी को आशीर्वाद देना है तो क्या आशीर्वाद देते हैं? किसी कार्य को करने जा रहे हैं तो विजयी भव, तुम्हें विजय प्राप्त हो, तुम्हें सफलता प्राप्त हो। किसी को आशीर्वाद ऐसा नहीं देते हैं कि तुम हार के आना। आशीर्वाद ही क्या जो हारने की बात करें।
चले हैं साधक, निकले हैं मार्ग पर विजय प्राप्त करना। और कैसे प्राप्त करोगे जीवन पर विजय? ये संयति मुनि को कहा गया उपदेश है। और फिर उन्होंने ऐसा नहीं कि दीपक जला है तो केवल अपना ही प्रकाश करके अपने को ही बता रहा है कि मैं यहाँ दीपक हूँ, मैं इस टेबल पर हूँ, यहाँ दीवार पर हूँ, या कहाँ हूँ, ऐसा नहीं। वो आपके कमरे की जितनी चीजें हैं उनको भी प्रकाशित करता है। साधक का जीवन आत्म कल्याण के लिए नहीं, आत्म कल्याण के साथ में जन कल्याण भी धर्म है, वीतराग मार्ग है ये। वो बीज ही क्या कि जो एक बीज हजारों फल पैदा न करे, एक वृक्ष हजारों वृक्ष को जन्म, एक बीज में इतनी क्षमता है कि इस सारी धरती को वो वृक्षों से बांट दे, फूलों से सजा दे। इतनी ताकत है इस बीज में। तो धर्म की ताकत तो उससे भी बढ़ करके है। ऐसे ये संयति मुनि की गाथा। और ये संयति मुनि कौन है? ये कंपिल्य नगरी के राजा संजय है, उन्हीं के नाम से यह संयति अध्ययन है। एक दिन इन राजाओं का भी एक गुण है शिकार करना। कंपिल्य राजा जंगल में अपनी सेना के साथ में, परिकर के साथ में, सब साथियों के साथ में शिकार करने गया। गया तो बेचारा एक मृग के पीछे पड़ा, बेचारा गरीब मासूम वो पशु, और उसके पीछे पड़ गए। दौड़ाया दौड़ाया दौड़ाया, दौड़ता गया और अंत में जाकर के एक उद्यान के निकट में वो राजा के बाण से आहत हो गया, घायल हो गया। फिर भी वो दौड़ा और दौड़ करके जहां उसने अपने शरीर को छोड़ा, मुनि के चरणों में जाकर के छोड़ा। उस मरे हुए पीछे करता हुआ राजा आया अपनी शिकार खोजने के लिए। राजा वहां पर पहुंचा, बाण लगा हुआ, तीर लगा हुआ उस हरिण को देखा और वो हरिण कहाँ है? साधु के पास में पड़ा हुआ। भयभीत हो गया राजा कि मैंने क्या कर दिया, ये ये हरिण लगता है आखिर यहाँ आया क्यों?
उसने इतना जंगल पार करके वो इस साधु के पास में क्यों आया? इस साधु का ही ये हरिण होगा, तभी ये इसके पास में आया है। और घबरा गया, अब क्या होगा? जैसे ही साधु को पता चलेगा कि मेरे हरिण को मारा है, तो साधु क्या करेगा? हुँ? आपको पता चल जाए कि आपके बच्चे को किसी ने मारा है तो आप क्या करेंगे? झगड़ा करने जाओगे कि नहीं जाओगे? दो बातें सुना के आओगे कि नहीं आओगे? राजा भी घबरा गया कि अब ये मुनि, और मुनि कैसे होते हैं? क्रोध करेंगे, श्राप दे देंगे और इनका श्राप मुझे लग जाएगा तो मेरा परिवार का विनाश हो जाएगा, मेरे राज्य का विनाश हो जाएगा, मेरा सारा सुख खत्म हो जाएगा। अब क्या करूं मैं? भयभीत हो गया, घबरा गया। और घबरा करके जब उस हरिण को बाण मारा तब घबरा नहीं गया, और पता नहीं युद्ध में कितने लोगों को मारा होगा, तब भयभीत नहीं हुआ। और उस साधु के एक हरिण को देख करके भयभीत हो गया कि कहीं अब मेरा विनाश शुरू न हो जाए। और फिर क्षमा याचना करने लग गया, क्षमा याचना कि मुझे मालूम नहीं था कि यह आपका हरिण है, मुझे माफ कर दो, माफ कर दो मुझे। ये इतना भयभीत था कि ये नहीं देखा कि मुनि मौन है, आंख बंद करके बैठे, मैं उनको ध्यान में कहाँ डिस्टर्ब करूं, कहाँ इनका ध्यान विचलित हो जाएगा तो और हो गए। इतना भयभीत, इतना परेशान कि चरणों में गिर करके माफी मांगने लगा, माफी मांगने लगा। क्या करें मुनि, मुनि क्या करें? आपने पहले भी पढ़ा है आर्य के शब्द में, कोव वरा भवंतु मुनिनो, मुनि तो क्रोध परक होते हैं, क्रोध से भरे हुए होते हैं, किसी बात पर नाराज हो जाएंगे, किसी बात की अनुकूलता ना हो तो नाराज हो जाएंगे। क्या कहा मुनि ने, क्या किया? उसी शांत भाव में एक ही सूत्र दिया, अभवो पथ्थिवो तुभ्यम अभय दाया भवा इह। अभवो पत्थिवो, तुम अभय की प्रार्थना कर रहे हो कि मैं तुम्हें श्राप न दूं, तुम्हें भयभीत न करूं, मुझसे तुम्हें अभयदान मिले, इसकी प्रार्थना कर रहे हो, तो जो चाहिए वो मिलेगा कैसे?
अभवपथि वा तुभम अभय दाया भवाई। तुम भी सब जीवों को अभयदान देने वाले बनो। अगर अभयदान चाहते हो तो तुम अभयदान दो। कितना छोटा सा सूत्र है। टाइम बहुत बड़ा करे कि सुख पाना है तो सुख दो, साता पानी है तो साता दो, ज्ञान पाना है तो ज्ञान दो। जो दोगे इस धरती में, जो बीज बोओगे वही फल मिलेंगे। अगर अपने घर के सामने बबूल का पेड़ लगाया है तो जब भी निकलोगे तब कांटे चुभेंगे। और अगर फलों के पेड़ लगाए हैं तो फल भी तब कांटे नहीं मिलेंगे, फल ही मिलेंगे। सुगंधित पुष्प को पौधे लगाए हैं तो सुगंध से भर जाएगा वातावरण। जो पाना चाहते हो वही करो, जो करोगे वही मिलेगा। अभोपथि वातुभम अभय दाया भवाई। अभय दाता बनना है तो क्या करूं मैं? राजा सोच रहा है क्या करूं मैं? क्या कहेंगे आप? आपको पूछे कि मुझे अब अभयदाता बनने के लिए कहा है तो मैं क्या करूं? क्या करूं? अभय दान, सब जीवों को अभय दान दो, किसी को भयभीत मत करो। क्या करूं? ले ली दीक्षा। सभी प्राणी के प्रति भूतानुकंप है, करुणा से भर गया है मन, प्रेम से भर गया है जीवन, और दीक्षा ले ली। अपना परिचय पूछा किसी ने आकर के क्षत्रिय मुनि ने कि तुम कौन हो? मैं संयति हूं, संयति मुनि हूं। संयमो नाम गुत्तीनम गद्यभाली मम आर्य, गद्यभाली मेरे आचार्य है। और आचार्य कैसे है? विद्याचरण पाएगा। और जब उसने ज्ञान मांगा मुनि, संयति मुनि से, तो क्या ज्ञान दिया? कोई ज्ञान की चर्चा नहीं की। चर्चा क्या की? कि मैं उस मार्ग पर आया हूँ, तुम भी इस मार्ग पर आओ और जो मैं कहूँ वो तुम कर, क्योंकि जो भगवान महावीर ने कहा वह मैं तुमको कह रहा हूँ। ऐसा मत समझना कि इस संयम के मार्ग पर, इस ज्ञान के मार्ग पर, जैसे सूत्र कटांग ने इस मार्ग के लिए वीर पहे ही कहा, वीर पथ है ये, इस पथ पर चलने वाला कौन होगा? वीर ही होगा। ऐसा मत समझना कि ये अभी अभी किसी ने नया रास्ता बनाया, पता नहीं आगे पहुंचेगा कि नहीं पहुंचेगा, मंजिल पर मैं जाऊं कि नहीं जाऊं, गड्ढे हैं कि खाइया है कि क्या है इस रास्ते पर। ऐसा अपरिचित मार्ग नहीं है। बहुत लोग इस मार्ग पर चले हैं और कौन-कौन से लोग चले हैं? मैं तो कोई एक छोटा सा घर, एक छोटा सा परिवार भी छोड़ के आता है तो कहता है मैं अपना घर छोड़ के आया हूँ, मैं अपना परिवार छोड़ के आया हूँ, मैं अपना बिजनेस छोड़ के आया हूँ। इस मार्ग पर बड़े से बड़े चक्रवर्ती राजा और कहाँ तक पहुंचे हैं? और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये भगवान महावीर कह रहे हैं। इसका मतलब भगवान महावीर से चला आया हुआ मार्ग है और भगवान महावीर ने कहा है संति संति करे लोए। भगवान शांतिनाथ भी चक्रवर्ती महाराजा है वो, और उस चक्रवर्ती का साम्राज्य छोड़ करके इस मार्ग पर आए हैं। और उनके लिए लोगों ने क्या कहा? हम्म? साता चाहते हैं तो शांतिनाथ जी का जाप करो, शांति चाहिए तो शांतिनाथ जी का, संति संति करे लोए। लोग सब लोग शांति शांतिनाथ शांतिनाथ करते हैं। ऐसे शांतिनाथ इसी मार्ग पर चले। कितना पुराना है ये रास्ता। और भगवान शांतिनाथ से लेकर के अब तक, भगवान ऋषभदेव से लेकर के अब तक इस मार्ग पर चले हैं। और 24वीं गाथा से लेकर के आगे की 27 गाथाएं सब इसी तरह से। दशार्ण भद्र राजा चल करके आया है तो करकंडु भी इसी रास्ते पर चले हैं, साधारण व्यक्ति भी इसी रास्ते पर चले हैं और राजा महाराजा भी इसी रास्ते पर चले हैं। तो कभी भी मन में शंका मत करना कि पता नहीं ये मार्ग मंजिल तक पहुंचाएगा कि नहीं पहुंचाएगा, पता नहीं ये रास्ते में थक करके बैठ जाना पड़ेगा, हो सकता है वापस लौट के आना पड़ेगा। ऐसा ये रास्ता नहीं। निश्चिंत होकर गच्छसि मग्गम बिसोहिया, इस मार्ग पर बिना शंका किए हुए चलना और खुद भी चलना और दूसरों को भी अपने साथ जोड़ करके लेना। चल रहे हो तो खाली हाथ हिलाते हुए मत चलना कि तुम्हारी अंगुलियां पकड़ करके भी कोई साथ चल सके, इस तरह से चलना कि चलो, ये श्रेष्ठ मार्ग है, ये महान मार्ग है और ये मार्ग है अभो पत्थी तुभम अभयदाया भवाय। अभयदाता बनने का ये मार्ग है, संसार को जीवन दान देने का मार्ग है, संसार को ज्ञान दान देने का मार्ग है। और ताइमा बराबर कहते हैं कि मुझे कभी भी, कभी भी किसी भी क्षण, हम जानते हैं कितनी कठिनाइयों में से गुजरे हैं, कितनी गहरी साधना की है, कितनी ज्ञानाराधना की है, कितनी तपाराधना की है, कितने परिसरों में से गुजरे हैं, और फिर भी कहते हैं कि मेरे जीवन का एक भी क्षण ऐसा नहीं है कि जब मुझे कभी दुख हुआ है, कि अफसोस हुआ है, कि पश्चाताप हुआ है। ऐसा ये श्रेष्ठ मार्ग है और इस मार्ग पर चलते आ रहे, चलते आ रहे, पहुंचते जा रहे हैं, चलते आ रहे इतना ही नहीं, पहुंचते जा रहे हैं। अपने लक्ष्य को उन्होंने पाया है, अपनी मंजिल उन्होंने पाई है। ये मंजिल पर पहुंचाने वाला श्रेष्ठ मार्ग है, धन्य मार्ग है। और ऐसे मार्ग पर हम चलते हुए, इस मार्ग की अनुमोदना करते हुए, इस मार्ग पर अपने विश्वास के पुष्प चढ़ाते हुए प्रभु के वाणी के दीपक इस रास्ते पर जल रहे हैं। हर वचन आपको प्रकाश देगा, हर सूत्र जीवन का एक आधार स्तंभ बन करके, जीवन प्रकाश स्तंभ बन करके आलोकित करता रहेगा। ये प्रकाश पूर्ण मार्ग है। चलना, ऐसा मत सोचना है कि अब वो दिया तो पीछे छट गया, आगे क्या, बहुत बढ़ाना पड़ा, बहुत एक से एक बढ़ करके सुक्ति वचन। आज का ये सुक्ति वचन याद रखना, अभो पत्थि वातुभम अभय दाया भवाई। ऐसा ये महान मार्ग है, महान मार्ग है, श्रेष्ठ मार्ग का हम उस वचनों को सुनते हुए चलते रहेंगे, पहुंचते रहेंगे। इस मार्ग पर आया हुआ एक भी कदम आगे ही बढ़ाएगा, कोई कदम पीछे नहीं जाने वाला है। इस मार्ग पर आने वाला व्यक्ति कभी पीछे नहीं जाता है, पीछे नहीं लौटता है। ऐसा ये श्रेष्ठ मार्ग है।
भाग्यशाली है कि ये स्वाध्याय का अवसर मिला। ये Veerayatan जहाँ प्रभु के चौदह चातुर्मास हुए, जहाँ उनकी वाणी कुंजी है और उस वातावरण में और जहाँ कन कन में ताई महाराज के परिश्रम का, ज्ञान का आलोक जगमगा रहा है, उस वातावरण में बैठ करके हम स्वाध्याय के ऐसे सुंदर स्थान पर बैठ करके, साक्षात समोशरण में बैठ करके हम इस वचन को सुन रहे हैं। हमारी अमाप श्रद्धा इन वचनों के साथ में है। हम अपनी श्रद्धा, अपनी पुष्प चढ़ाते हुए हम जीवन की यात्रा कर रहे हैं। धन्य है। बहुत बहुत शुभकामना है। आज माँ के गले पर थोड़ा सर्दी का असर था तो मैंने सोचा कि कुछ कोई बात नहीं, आप भी संतोष कर लेंगे, दूध नहीं तो छाछ पी करके समाधान कर लेना। मंगल भाजी बस जो वहां से मिला, जितनी क्षमता थी लेने की और जितनी क्षमता थी आप तक पहुंचाने की, पहुंचाई है। इसमें मेरी कोई भूल हुई हो तो मिच्छामि दुक्कडम। नमो अरहंतानं, नमो सिद्धानं, नमो आयरियानं, नमो वच्छायानं, नमो लोये सवसाहुनम। एसो पंच नमोकारो सर्व पावपणासनो मंगलानं च सर्वेसिं परमं हवै मंगलम। गुरुदेव की आज्ञा चत्तारि मंगलम, अरहंता मंगलम, सिद्धा मंगलम, साहु मंगलम, केवलीपणत्तो धम्मो मंगलम। चत्तारि लोगुत्तमा, अरहंता लोगुत्तमा, सिद्धा लोगुत्तमा, साहु लोगुत्तमा, केवलीपणत्तो धम्मो लोगुत्तमो। मंगलमय है नाम प्रभु का, श्रेष्ठ है मार्ग प्रभु का। प्रभु के मार्ग पर चलने की हमारी प्रतिज्ञा है, उस प्रतिज्ञा को हम एक साथ दोहरा रहे हैं। चत्तारि शरणं पवज्जामि, अरहन्ते शरणं पवज्जामि, सिद्धे शरणं पवज्जामि, साहू शरणं पवज्जामि।
धम्मं शरणं पवज्जामि। अरहंत सिद्ध साधु और धर्म की शरण लेकर के जो जीवन की यात्रा पर चला है, उसके लिए परमात्मा के आशीर्वाद बरस रहे हैं। एक एक वचन वह आशीर्वाद रूप है। आशीर्वाद है परमात्मा के, आशीर्वाद है इस तीर्थ भूमि के, आशीर्वाद है परम पूज्य गुरुदेव और श्रद्धेय आचार्य श्री ताई माँ के। बहुत बहुत शुभकामना है आप सबके लिए और बहुत बहुत धन्यवाद हम देते हैं साध्वी संघमित्रा जी और विभा जी ने इतने सुंदर स्वाध्याय हमें कराया है और आप सबने स्वाध्याय का लाभ लिया है। आपका भी अभिनंदन है। बहुत बहुत शुभकामना।
बोलो भगवान महावीर स्वामी की जय। गुरु गौतम।